अगर आप अपने बालों की हेर ग्रोथ को तेजी से बढ़ाना चाहते हैं तो आज मैं आपको जो नुस्का बताऊंगी ये नुस्का आपके बालों में लगते ही आपके बालों की हेर ग्रोथ को तेजी से बढ़ाने का कार्या कर देगा इस नुस्के को बनाने के लिए आपको जादा कुछ नहीं करना एक onion लेना है और आपको medium size के onion का juice निकाल लेना होगा, उसके बाद आपको लेना है aloe vera gel की leaf, आपको friends aloe vera gel की leaf लेनी है और आपको friends आधे aloe vera gel की leaf काफी रहेगी, इसके लिए friends आपको aloe vera gel की pieces cut कर लेना है और इसका भी paste बनाकर तयार कर लेना चम्मद जूस वनकर तैयार हो जाए तो चुलिए शुरू करते हैं आज के इस को लेकिन अगर दोस्तों आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर चैंल पर missing तो जल्दी से जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बाजू के बैल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए इस नुश्के को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना होगा एक क्रीन बाउल अब आपको फ्रेंड्स इसमें एड करना होगा ऐलोवेर जल का पेस्ट मैंने फ्रेंड्स इसे मिक्सी में डाल कर इसका स्मूध पेस्ट बना कर तयार कर लिया है आपको भी फ्रेंड्स इस तरह से इसका स्मूध सा पेस्ट बना कर तयार कर लेना है और दूसरा फ्रेंड्स आ को एड़ करना होगा अब आपको फ्रेंड्स इसमें एक चीज और एड़ करनी है कैस्ट्रोइल कैस्ट्रोइल भी फ्रेंड्स हमारे बालों के लिए बेयद जरूरी और अवश्यक माना जाता है अगर आपके बालों की इरग्रूद बिलकुल ही रूख गई है घंजेपनी का श बड़ों में कीजिए लगबक 15-20 मिनट की मसाद अपने बालों में कीजिए और इसे अपने पूरे बालों में लगाकर दो घंटे के लिए छोड़ दीजेगा उसके बाद आप अपने बालों में शेंपू कीजिए जब आप अपने बालों को शेंपू करके हटेंगे तो दीरे दीरे अगर आप इसका यूज करते रहेंगे तो वन मंत के अंदरी बालों का जड़ना तूटना एकदम से बंद कर देगा और आपके बालों को तेजी से घना बना देगा बालों की लंबाई को ऐसे बढ़ाएगा कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा अगर आप ये आज का मेरा वीडियो आज की वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लगे तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट्स के जरिये मुझे जरूर बताएं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई दोस्तों